Preview.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों हमारे साथ चालीस हज़ार GDS जुड़ चुके हैं। आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों बड़ी खुशखबरी आ रही है कि GDS रिपोर्ट PMO से अप्रूव होके अब गई है फाइनेंस मिनिस्ट्री में। अब आप सोच रहे होंगे अप्रूव होके कैबिनेट में जाने चाहिए थी, फाइनेंस मिनिस्ट्री में क्या कर रही है। तो दोस्तों बहुत ही बड़ा गड़बड़ यहाँ पे पाया गया है। जैसे कि हम दोस्तों दो तीन हफ्तों से पहला रहे थे आपको कि दोस्तों हमने जब GDS रिपोर्ट को एनालिसिस किया, हमने जो पढ़ा तो हमने पाया कि पुराने GDS को फ़ायदा बिल्कुल कम हो रहा था। दोस्तों नए GDS को फिर भी फ़ायदा हो रहा था और 2018 में जो भर्ती होंगे उनको फ़ायदा हो रहा था, लेकिन जो 12 साल से अधिक वर्ष GDS में बिता चुके हैं उनको बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं हो रहा था, या फिर कह लीजिए 700-800 का फ़ायदा होता नए GDS से। तो दोस्तों इसको सुधारने के लिए PMO ने एक सकारात्मक कदम उठाया है, वापस फाइनेंस मिनिस्ट्री में भेज दिया गया है और कहा है इसे सुधार के साथ भेजिए। ये कोई लॉजिक नहीं होता है, ये अनसाइंटिफिक है कि नए और पुराने GDS का वेतन एक जैसा आ रहा है। तो दोस्तों वापस भेज दिया गया है और AIGDSU के जो महासचिव है, जनरल सेक्रेटरी है एस एस महादेवैया जी ने कुछ देर पहले ये सारी चीज़ें जानकारी हमें दी है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं अगर ये नहीं होता तो आपको पास एक ऐसा रिपोर्ट आता जो बिल्कुल ही बेकार होता। तो दोस्तों एस एस महादेवैया जी ने क्या कहा था आप एक बार सुन लीजिए, रिपोर्ट अप्रूव हुआ है कि नहीं और नए GDS और पुराने GDS में फ़र्क होगा कि नहीं, आप एक बार सुन लीजिए दोस्तों।
ये कैबिनेट नोट वित्त मंत्रालय और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में जाने के बाद प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का सीनियर ऑफिसर्स ने GDS कमेटी में GDS एम्प्लॉयज का सीनियर और जूनियर के बीच में कोई फर्क नहीं करके ये लोग ऑब्जर्वेशन किया। उन्होंने गलत गलत डिपार्टमेंट की तरफ से गए था, ये PMO ऑफिस ने इसका ऑब्जर्वेशन करके इसका ठीक करने का बोला है। डिपार्टमेंट में अंतिम में कुछ सुधार किया है। अभी मेरा ख्याल से हमारा ये वरिष्ठ सीडीएस GDS को कुछ आर्थिक मदद हो सकता, मतलब सुधार आएगा। अभी कैबिनेट नोटू PMO ऑफिस से सुधार करने का भेजा था, सुधार करके PMO ऑफिस के पास भेजा था, PMO ऑफिस ने इसका अप्रूवल मंजूरी दे चुका।
तो दोस्तों आपने सुना एस एस महादेवैया जी का, उनका कहना है कि PMO ऑफिस से अप्रूव हो गई है इस निर्देश के साथ कि फाइनेंस मिनिस्ट्री में जाके इसमें सुधार होने चाहिए। तो दोस्तों ये निर्देश साफ-साफ दे दिए गए हैं PMO ऑफिस से और वहाँ से अप्रूव कर दिया गया है और अब PMO ऑफिस में इनका ज़्यादा कोई काम नहीं बाकी रहा है। अब बस फाइनेंस मिनिस्ट्री में जाके वहाँ से कुछ जानकारी डिपार्टमेंट से ली जाएगी और सुधार किए जाएंगे। तो दोस्तों इस तरह के अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। आप अगर अभी तक हमारे चैनल के मेंबर नहीं बने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके मेंबर बन जाइए दोस्तों। धन्यवाद।